Hello friends, welcome to Science Magnet, attract the success, repel the failure. दोस्तों कैसे हैं आप लोग सभी? I hope सभी बहुत अच्छे हैं, शानदार हैं, जानदार हैं। दोस्तों जैसा कि आप लोगों को पता है, डेली शाम को चार बजे मैं आप लोगों को NCERT question of the day करवाता हूं। तो आज एक बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन Gravitation यानी गुरुत्वाकर्षण चैप्टर का मैं करवाने वाला हूं। क्लास नाइन की जो आपकी NCERT है उसमें टेंथ नंबर का चैप्टर है Gravitation। तो आइए इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन करते हैं और बहुत प्यारा कॉन्सेप्ट आप लोगों को सीखने को मिलेगा। चलिए दोस्तों, क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, न्यूमेरिकल है, बहुत सिंपल है, लेकिन एक छोटा सा कॉन्सेप्ट है जो आप लोगों को बहुत यहां पर आप लोगों को सीखने को मिलेगा। चलिए आप लोग एक बार ट्राई करिए क्वेश्चन में क्या बोला जा रहा है। देखिए देखिए दोस्तों, क्वेश्चन में आप लोगों को बोला जा रहा है एक पत्थर को 40 मीटर पर सेकंड के प्रारंभिक वेग से लंबवत ऊपर की ओर फेंका जाता है। जैसे मान लीजिए कोई पत्थर है, आपने ऊपर की ओर फेंका है ना, आप ऊपर की ओर फेंक रहे हो। तो चलिए पहले मैं वो पत्थर बना लेता हूं। ये पत्थर मैंने बना लिया है ना। आप इस पत्थर को कहां पर फेंक रहे हो? ऊपर की ओर फेंक रहे हो, ठीक है। तो दोस्तों आप लोग जब ऊपर की ओर फेंकोगे तो उसको कुछ वेग दोगे ना, हो सकता है ज्यादा वेग दो, हो सकता है कम वेग दो। तो आपने कितना वेग दिया है? 40 मीटर पर सेकंड। तो जो प्रारंभिक वेग होता है, जो इनिशियल वेलोसिटी होती है, उसको u से रिप्रेजेंट करते हैं। तो u की वैल्यू कितनी है? 40 मीटर पर सेकंड। समझ में आ गई? अब आप लोगों को पता है कोई भी चीज आप लोग ऊपर की ओर जब फेंकोगे, जैसे देखो ये ऊपर की ओर जैसे फेंके ना, तो ऊपर जाते जाते इसकी वेलोसिटी कम हो रही है, क्योंकि अगर वेलोसिटी कम नहीं होती तो ये तो जिंदगी भर ऊपर जाता रहता, बट नहीं है, एक पॉइंट पर जाके ये आप लोगों का इसकी वेलोसिटी जीरो हो रही है, फिर वापस नीचे की ओर आ रहा है। तो दोस्तों मैं आप लोगों को बोलूं हाईएस्ट पॉइंट कौन सा होगा? वो वाला पॉइंट हाईएस्ट होगा जहां पर इसकी वेलोसिटी जीरो हो जाए, जहां पर इसका वेग जीरो हो जाए। क्योंकि अगर वेग और होता तो ये और ऊपर जाता, तो जरूर इसकी वेलोसिटी कम हो रही होगी, तभी तो दोस्तों एक जगह जाके रुक रहा है और फिर वापस नीचे आ रहा है। इतनी सी बात क्लियर है, समझ में आ गई? तो पहला क्वेश्चन चलिए मैं आप लोगों से ये पूछना चाह रहा हूं, आप तो बस ये बता दीजिए इसने कितनी मैक्सिमम हाइट अटेंड करी है, उस हाइट की वैल्यू बताइए, कितना ये मैक्सिमम ऊपर गया। क्वेश्चन में हालांकि ये पूछा जा रहा है कि पत्थर द्वारा तय की गई कुल दूरी, मतलब ऊपर कितना गया नीचे कितना आया। अभी के लिए आप लोग बस मुझे ये बताइए ऊपर कितना गया। तो कैसे आप लोग सॉल्व करेंगे इसको? आप लोगों को पता है दोस्तों ऊपर जा रहा है ना तो नीचे की ओर गुरुत्वीय त्वरण कार्य कर रहा है, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन। तो वेलोसिटी इस डायरेक्शन में थी, एक्सेलरेशन इस डायरेक्शन में था, इसीलिए दोस्तों वेलोसिटी क्या होती जा रही है, धीरे धीरे कम होती जा रही है। अगर दोनों एक ही डायरेक्शन में होते तो वेलोसिटी बढ़ती जाती, बट वेलोसिटी क्या हो रही है, कम हो रही है। कारण क्या है? क्योंकि गुरुत्वीय त्वरण लग रहा है नीचे की डायरेक्शन में। चलिए ठीक है, तो कैसे हम लोग इस हाइट की वैल्यू निकालें? दोस्तों एक इक्वेशन है मोशन की, गति का एक समीकरण है, तीसरा समीकरण होता है we square बराबर u square plus two A S, आप लोग जानते होंगे। आप मुझे बताइए यहां से यहां के लिए, इतनी जर्नी के लिए, इतनी यात्रा के लिए v का मान कितना है? जीरो है, जीरो का स्क्वायर करोगे जीरो ही रहेगा। U की वैल्यू कितनी है? फोर्टी, चालीस, चालीस का स्क्वायर करेंगे कितना आ जाएगा? सोलह सौ आ जाएगा, मैंने लिख दिया। प्लस टू, एक्सेलरेशन कौन सा लग रहा है यहां पर? ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन, गुरुत्वीय त्वरण। वस्तु जा रही है ऊपर, गुरुत्वीय त्वरण लग रहा है नीचे, तो माइनस में लेंगे, तो माइनस जी, गुरुत्वीय त्वरण को जी से रिप्रेजेंट करते हैं और उसकी वैल्यू दे रखी है टेन, तो मैं माइनस टेन यहां पर लिख देता हूं। दोस्तों एस क्या है? डिस्प्लेसमेंट, विस्थापन, यहां से यहां पर कितना ये मूव करा, तो आपने इसको क्या माना है? एच माना है, तो यहां पर मैं इसको लिख देता हूं एच। तो आप लोग मुझे एच की वैल्यू बताइए तो कितना हो जाएगा? ये देखिए, ये ten into two twenty into H, twenty H और ये माइनस है, इस साइड आके प्लस हो जाएगा, तो twenty H is equals to हो जाएगा सिक्सटीन हंड्रेड। एच की वैल्यू क्या हो जाएगी? सिक्सटीन हंड्रेड अपॉन ट्वेंटी। तो एक जीरो से ये एक जीरो कैंसिल हो गया, वन सिक्सटी बाई टू हो गया एटी मीटर। तो अगर आप लोगों से पूछे मैक्सिमम कितनी हाइट पे गया, आप लोगों का आंसर होगा एटी मीटर। लेकिन दोस्तों जल्दबाजी में आप लोग इस पे टिक ना कर दे, क्योंकि आप करोगे ऐसे, एग्जामिनर करेगा ऐसे। क्या पूछा जा रहा है? कुल दूरी कितनी तय करिए। तो यार ऑब्वियसली बात है, दूरी किसको बोलते हो? जैसे ये यहां पर गया एटी मीटर चला, फिर नीचे आया, वो वाली पे तो काउंट करोगे, तो 80 प्लस 80 टोटल चला कितना, दूरी कितनी तय करी, एक सौ साठ मीटर करी। Correct answer option number C होगा। अगर आप लोगों से पूछा जाता मैक्सिमम कितनी हाइट तक गया, तब आप लोग आंसर 80 देते हैं। I hope आप लोगों को ये क्वेश्चन समझ में आया होगा, बहुत प्यारा क्वेश्चन था। डेली शाम को चार बजे मैं आप लोगों के लिए एक क्वेश्चन ऑफ the day लेकर आता हूं, जिसके माध्यम से एक बेहतरीन कॉन्सेप्ट सिखाने का हमेशा मेरा प्रयास रहता है। अपने वैल्यूएबल कमेंट जरूर करिए, वीडियो को दोस्तों लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ में शेयर करें, और जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you so much. मिलेंगे कल शाम को चार बजे और डेली सुबह दस बजे क्लास होती ही होती है। Thank you so much.